नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। दोस्तों, रामायण में मंदोदरी की पहचान लंकापति रावण की पत्नी के तौर पर बताई गई है। मंदोदरी का चरित्र रामायण में बेहद नैतिक दिखाया गया है। जब रावण सीता का हरण करके लंका ले आया था, तब मंदोदरी ने रावण को ऐसा करने से रोका था। दोस्तों, मंदोदरी ने रावण को समझाया था कि इस तरह पराई स्त्री को अपहरण करके लाना अपराध है, लेकिन रावण नहीं माना और श्री राम के हाथों उसकी मृत्यु हो गई। तो क्या आप जानते हैं रावण की मृत्यु के बाद मंदोदरी का क्या हुआ? क्यों मंदोदरी को अपने देवर विभीषण से विवाह करना पड़ा? आइए जानते हैं विस्तार से आज की इस वीडियो में। दोस्तों, रामायण में रावण की पत्नी मंदोदरी तो आप सबको याद ही होगी। जी हाँ, वही मंदोदरी जिसने अपने पति रावण को कई बार अनैतिक कार्यों को करने से रोका था। कहा जाता है कि रावण की पत्नी मंदोदरी एक ज्ञानी स्त्री थी। वो इस युद्ध का परिणाम जानती थी, इसीलिए वो हमेशा से ही इस युद्ध के खिलाफ थी। मंदोदरी के बारे में जो कथा मिलती है उसके अनुसार ये हेमा नाम की अप्सरा की बेटी थी। देवराज इंद्र की सभा में एक बार कश्यप ऋषि के पुत्र माया की नजर हेमा पर गई और वो मोहित हो गया। माया ने हेमा के सामने विवाह का प्रस्ताव रखा। विवाह के पश्चात हेमा और मायासुर को पुत्री के रूप में मंदोदरी प्राप्त हुई थी, जो कि बहुत ही सुंदर और आकर्षक थी। दोस्तों, हिंदू पुराणों में उल्लेखित एक कथा के अनुसार मधुरा नाम की एक अप्सरा हुआ करती थी, जो भगवान शिव से काफी ज्यादा प्रभावित थी। इसीलिए एक बार वो उनसे मिलने कैलाश पर्वत पहुंच गई। उस वक्त कैलाश पर्वत पर भगवान शिव अकेले थे, माता पार्वती कहीं गई हुई थी। कथा के अनुसार भगवान शिव को कैलाश पर्वत पर अकेला पाकर अप्सरा मधुरा उन्हें लुभाने की कोशिश करने लगी। जब माता पार्वती कैलाश पर्वत पर आई तो उन्होंने अप्सरा के शरीर पर भस्म लगा हुआ पाया। माता पार्वती जिसे देखकर क्रोधित हो गई और क्रोध में आकर उन्होंने मधुरा को श्राप दे दिया कि तुम अगले बारह वर्ष तक मेंढकी के रूप में जीवन को व्यतीत करोगी। दोस्तों, माता पार्वती का श्राप और क्रोध देखकर मधुरा डर गई और हाथ जोड़कर उनसे माफी मांगने लगी, जिसके बाद माता पार्वती ने उसे कहा कि सही समय आने पर तुम श्राप से मुक्त हो जाओगी। और जैसे ही माता पार्वती ने श्राप दिया तब अप्सरा मधुरा तुरंत ही मेंढकी बन गई, जिसके बाद वो धरती लोक पर विचरण करने लगी। दोस्तों, मेंढकी रूपी मधुरा पृथ्वी लोक पर किसी तरह अपने दिन गुजार रही थी, लेकिन तभी एक दिन अचानक एक भयंकर सांप मेंढकी को खाने के लिए उसके पीछे पड़ गया। मेंढकी मधुरा अपनी जान बचाने के लिए भागने लगी और भागते भागते वो सप्त ऋषियों के आश्रम में पहुंच गई, जहां पर उन्होंने खीर बनाने के लिए खीर को बहुत बड़े लकड़ी के चूल्हे पर चढ़ाया हुआ था। जब सांप ने मेंढकी मधुरा को दौड़ाया तब वो उछलकर उसी खीर के बर्तन पर बैठ गई। दोस्तों, जब सांप उसके पीछे आया तो वो उससे बचने के लिए बर्तन के एक छोर से दूसरे छोर पर उछल गई। सांप भी उसके पीछे पड़ गया और दूसरे छोर पर जाने की कोशिश करने लगा, लेकिन दुर्भाग्य से वो फिसल कर खीर के बर्तन में ही गिर गया और खीर गर्म होने के कारण वो सर्प मर गया। किंतु दोस्तों, मेंढकी बनी मधुरा को ये चिंता सताने लगी कि जब ऋषि गण यहाँ आएंगे और वो ये खीर खाएंगे तो जहरीले सांप की वजह से उनकी मृत्यु हो जाएगी और मधुरा ये हरगिज नहीं होने देना चाहती थी। उसकी वजह से सप्तऋषियों की जान जाए, इसीलिए वो वहीं बैठकर ऋषियों का इंतजार करने लगी। जैसे ही ऋषि वहां आए तो वो उनके सामने ही तुरंत खीर के बर्तन में कूद गई। ऋषियों ने मेंढकी को बर्तन में कूदते हुए देख लिया, इसलिए उन्होंने सोचा कि अब तो ये खीर खाने योग्य नहीं है और उन्होंने खीर को वहीं पर फैला दिया। खीर फैलाने पर उन्होंने देखा कि इस बर्तन में मेंढकी के अलावा एक सांप भी मरा हुआ है। ये देखकर सभी ऋषि समझ गए कि मेंढकी ने हम सबकी जान बचाने के लिए अपने प्राणों का बलिदान दे दिया। दोस्तों, मेंढकी की इस दरियादिली को देखकर सभी ऋषियों ने अपनी शक्ति से उस मेंढकी को जीवित कर दिया और उसे कन्या का स्वरूप दे दिया, जिससे अब मधुरा मेंढकी से एक सुंदर कन्या बन गई थी। किंतु लोक समाज के डर से ऋषियों ने उस कन्या को अपने साथ नहीं रखा। उन्होंने महर्षि कश्यप के पुत्र मायासुर को बुलाकर उस कन्या को सौंप दिया। दोस्तों, मायासुर और उसकी पत्नी हेमा ने उस कन्या को पुत्री के रूप में गोद ले लिया। उन्होंने मधुरा का नाम बदलकर मंदोदरी रख दिया। अगर हम मंदोदरी के पिता मायासुर की बात करें तो उसे राक्षसों का विश्वकर्मा कहा जाता है। उसे ब्रह्मा जी से विशेष वरदान प्राप्त था, जिसकी वजह से वो कहीं भी सुंदर भवन का नगर का निर्माण कर सकता था। दोस्तों, मायासुर ने ब्रह्मा से प्राप्त वरदान के प्रभाव से ही अपनी पत्नी हेमा के लिए मंडूर जैसे खूबसूरत नगर का निर्माण किया था, जो कि वर्तमान में जोधपुर का मंडोर है। दोस्तों, मायासुर ने मंदोदरी को रावण से मिलाया और बताया कि ये उनकी दिव्य कन्या है। हेमा अप्सरा इनकी माता है। रावण की नजर जैसे ही मंदोदरी पर गई, वो मोहित हो गया और झट से विवाह का प्रस्ताव स्वीकार कर लिया। रावण ने मंदोदरी को वचन दिया कि केवल मंदोदरी ही उनकी प्रमुख पत्नी और लंका की महारानी होगी। मंदोदरी से विवाह के उपहार स्वरूप मायासुर ने रावण के लिए सोने की लंका का निर्माण किया। कुछ मान्यताओं के अनुसार भगवान शिव के वरदान के कारण मंदोदरी का विवाह रावण से हुआ था। मंदोदरी ने शिवलेश्वर नाथ मंदिर में भगवान शिव की आराधना की थी। ये मंदिर मेरठ के सदर इलाके में है। दोस्तों, कहा जाता है मंदोदरी ने भगवान शंकर से ये वरदान मांगा था कि उसका पति इस धरती का सबसे विद्वान और शक्तिशाली हो। उस समय रावण ही एकमात्र ऐसा पुरुष था जो धरती का सबसे विद्वान और शक्तिशाली पुरुष था। कहते हैं रावण मंदोदरी की सुंदरता पर इस कदर मोहित हुआ कि उसने कई रानियों के होते हुए भी मंदोदरी को वचन दिया कि केवल मंदोदरी ही उसकी प्रमुख रानी रहेगी। दोस्तों, कथाओं में मंदोदरी को एक पतिव्रता नारी के रूप में वर्णित किया गया है। वो मंदोदरी ही थी जिसने अपने पति रावण के मनोरंजन के लिए शतरंज के खेल का प्रारंभ किया था। रावण से विवाह के बाद मंदोदरी को रावण से मेघनाद और अक्षय कुमार नामक दो पुत्र हुए।
श्री राम द्वारा रावण के वध के पीछे मंदोदरी का भी हाथ था। कहा जाता है कि रावण की मृत्यु एक दिव्य बाण से हो सकती थी और दोस्तों, उस दिव्य बाण के बारे में रावण ने सिर्फ मंदोदरी को ही बताया था, लेकिन हनुमान जी ने बहुत ही चालाकी से अपनी बातों में फंसाकर मंदोदरी से इस बाण के बारे में जानकारी को हासिल करके उसे चुरा लिया और इस बाण की मदद से प्रभु श्री राम ने रावण का वध कर दिया। अब दोस्तों, सवाल आता है कि क्यों किया मंदोदरी ने विभीषण से विवाह। जब रावण ने सीता का हरण किया था उस वक्त मंदोदरी ने इसका विरोध किया था। उसने रावण को मां सीता को प्रभु श्री राम को सौंपने को कहा था, लेकिन रावण ने मंदोदरी की बात को अनसुना कर दिया। प्रचलित कथाओं के मुताबिक राम रावण के युद्ध में विभीषण और मंदोदरी सहित कुछ गिने चुने लोगों को छोड़कर रावण के पूरे कुल का नाश हो गया था। रावण की मृत्यु की खबर जब मंदोदरी को मिली तो विलाप करते हुए युद्ध भूमि में पहुंच गई और इस हालत में रावण को देखकर तेज आवाज निकालकर रोने लगी। कहते हैं कि वहां युद्ध भूमि में मंदोदरी की नजर प्रभु श्री राम से भी टकराई। मंदोदरी को इस तरह विलाप करता देख प्रभु श्री राम को भी अति दुख हुआ था। तो लंका के सुखद भविष्य के लिए श्री राम ने विभीषण को लंका का राजपाट सौंप दिया और उन्होंने मंदोदरी के सामने विभीषण से विवाह करने का प्रस्ताव रखा, लेकिन उस समय मंदोदरी ने उसका कोई उत्तर नहीं दिया, जिसके बाद प्रभु श्री राम अपनी पत्नी सीता और भाई लक्ष्मण के साथ वापस अयोध्या लौट गए। वहीं दूसरी तरफ मंदोदरी ने रावण की मृत्यु के शोक में खुद को लंका के महल के कमरे में कैद कर लिया। दोस्तों, बहुत दिनों तक इस कमरे में कैद रहने के बाद वो बाहर निकली और उसने विभीषण से विवाह कर लिया। लेकिन कुछ विद्वान इस बात को सीधे तौर पर नकारते हैं। उनका मानना है कि इसका सच्चाई से कोई लेना देना नहीं है। दरअसल इन विद्वानों के मुताबिक मंदोदरी पतिव्रता नारी थी, अपने पति के प्रति पूरी तरह समर्पित। इतनी महान ज्ञानी पतिव्रता नारी ऐसा निर्णय नहीं ले सकती। तो दोस्तों, ये थी कहानी मंदोदरी की। क्या आप इन सभी बातों से पहले परिचित थे? कमेंट सेक्शन में आके जरूर बताइएगा। इसी के साथ आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।